नमस्कार, आप देख रहे हैं News Nation और मैं हूं आपके साथ चिराग सुखीजा। भारत और इंग्लैंड के बीच पांच टेस्ट मैचों की सीरीज चल रही है, जिसका पहला मैच हारने के बाद टीम इंडिया अब बाउंस बैक करने के लिए तैयार है। सीरीज का दूसरा मैच 2 फरवरी से विशाखापट्टनम में खेला जाएगा। पहले मैच की हार का गम कप्तान रोहित शर्मा को जरूर होगा, लेकिन जैसे ही vizag के एयरपोर्ट पर रोहित ने कदम रखा होगा तो उन्होंने राहत की सांस जरूर ली होगी। जैसे ही रोहित और विशाखापट्टनम का नाम एक साथ लिया जाता है, वैसे ही ये बात होने लगती है कि अब जीत पक्की है। ये हम क्यों कह रहे हैं, आगे इस वीडियो में आपको बताएंगे। दरअसल कप्तान रोहित शर्मा खराब फॉर्म से जूझ रहे हैं। हैदराबाद में खेले गए पहले टेस्ट की दो पारियों में रोहित के बल्ले से 24 और उनतालीस रन ही निकले थे। यहां तक कि रोहित ने टेस्ट में आखिरी अर्धशतक जुलाई 2023 में वेस्टइंडीज के खिलाफ लगाया था। उसके बाद से ही रोहित का बल्ला इस फॉर्मेट में खामोश नजर आया है। कई पूर्व क्रिकेटर्स रोहित शर्मा की आलोचना कर रहे हैं और कुछ उन्हें अपनी बैटिंग पोजीशन में बदलाव करने का भी सुझाव दे रहे हैं, लेकिन रोहित विशाखापट्टनम में अपने बल्ले से सभी को मुंह तोड़ जवाब दे सकते हैं। ऐसा हम इसलिए कह रहे हैं क्योंकि रोहित ने vizag में खेले गए अपने एकमात्र टेस्ट में बल्ले से आग उगली थी। साल 2013 में टेस्ट डेब्यू करने वाले रोहित शर्मा अब तक 55 टेस्ट मैच खेलते हुए 3800 रन बना चुके हैं। इस फॉर्मेट में कप्तान साहब के नाम 10 शतक और 16 अर्धशतक भी हैं, लेकिन विशाखापट्टनम में रोहित शर्मा ने सिर्फ एक ही टेस्ट मैच खेला है। साल 2019 में यहां साउथ अफ्रीका के खिलाफ हुए मुकाबले में रोहित ने गेंदबाजों के हाथ पैर फुला दिए थे। इस टेस्ट मैच की पहली पारी में रोहित ने 176 और दूसरी पारी में 127 रन बनाए थे। एक ही टेस्ट में दो शतकों की बदौलत मैच में रोहित शर्मा ने 303 रन ठोक दिए। ऐसे में अब रोहित शर्मा विशाखापट्टनम से ही अपनी फॉर्म वापसी का ऐलान कर सकते हैं। आपको बता दें कि पांच मैचों की सीरीज में इंग्लैंड की टीम एक शून्य से आगे चल रही है। हैदराबाद में खेले गए पहले टेस्ट में इंग्लैंड ने भारत को 28 रनों से हरा दिया था। पहली पारी में इंग्लैंड को 246 रनों पर रोकने के बाद टीम इंडिया ने पहली पारी में 190 रनों की बड़ी लीड हासिल कर ली थी। इसके बाद बल्ले से ओली पोप ने एक सौ छियानवे रनों की पारी खेली और इंग्लैंड ने टीम इंडिया के सामने 231 रनों का लक्ष्य रख दिया। जवाब में इंग्लैंड के लिए डेब्यू कर रहे स्पिनर टॉम हार्टले ने सात विकेट लेकर भारतीय फैंस का हार्ट ब्रेक कर दिया। फिलहाल इस वीडियो में इतना ही। आप कमेंट बॉक्स में यह जरूर बताइए कि क्या रोहित शर्मा vizag में खोई फॉर्म को तलाश पाएंगे या फिर आपको लगता है कि एक बार फिर से रोहित शर्मा की खराब फॉर्म जारी रहेगी। इसके अलावा अगर आपने अभी तक News Nation को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्द से जल्द सब्सक्राइब भी कर दीजिए, साथ ही बेल आइकन जरूर प्रेस कर दीजिए ताकि देश और दुनिया से जुड़ी हर खबर सबसे पहले आप तक पहुंचे। देखते रहिए News Nation.